हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग कब स्थापित किया गया? इसका सही आंसर है तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग 1956 ईस्वी में स्थापित किया गया। अगला क्वेश्चन है, ट्रस्टीशिप की अवधारणा किसने प्रस्तुत की थी? इसका सही आंसर है ट्रस्टीशिप की अवधारणा महात्मा गांधी ने प्रस्तुत किए थे। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया का सबसे घना बसा देश कौन सा है? इसका सही आंसर है मालदीव दक्षिण एशिया का सबसे घना बसा देश है। अगला क्वेश्चन है, किसे भारत ने पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है? इसका सही आंसर है अल्फांसो डी अल्बुकर्क को भारत ने पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? इसका सही आंसर है वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र पटना था। अगला क्वेश्चन है, वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह किसका कथन है? इसका सही आंसर है वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह स्वामी दयानंद सरस्वती की कथन है। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर है महादेव गोविंद रानाडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, शुगर बेबी किसकी प्रजाति है? इसका सही आंसर है शुगर बेबी तरबूज की एक प्रजाति है। अगला क्वेश्चन है, विश्व दुखों से भरा है का सिद्धांत महात्मा बुद्ध ने कहाँ से ग्रहण किए थे? इसका सही आंसर है विश्व दुखों से भरा है का सिद्धांत महात्मा बुद्ध ने उपनिषद से ग्रहण किए थे। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राजवंश त्रिकोणात्मक संघर्ष में भागीदार था? इसका सही आंसर है पाल वंश त्रिकोणात्मक संघर्ष में भागीदार था। अगला क्वेश्चन है, वह मुगल महारानी कौन थी जिसका नाम फरमानों तथा सिक्कों पर अंकित होता था?
इसका सही आंसर है नूरजहां एक ऐसी महारानी थी जिसका नाम फरमानों तथा सिक्कों पर अंकित होता था। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के क्रांतिकारी आतंकवाद के संस्कृत पृष्ठभूमि को किसके लेखक ने सशक्त बनाया? इसका सही आंसर है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के लेखक ने बंगाल के क्रांतिकारी आतंकवाद के संस्कृत पृष्ठभूमि को सशक्त बनाया। अगला क्वेश्चन है, नेहरू रिपोर्ट का अनुमोदित डोमिनियन स्टेटस के विचार का विरोध किसने किया था? इसका सही आंसर है नेहरू रिपोर्ट का अनुमोदित डोमिनियन स्टेटस के विचार का विरोध सुभाष चंद्र बोस ने किए थे। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक कालीन में कालीन शब्दावली में अधिवासस से क्या तात्पर्य है? इसका सही आंसर है ऋग्वैदिक कालीन शब्दावली में अधिवासस से ऊपर धारण किया जाने वाला चादर है। अगला क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? इसका सही आंसर है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ख्वाजा उस्मान हारूनी के शिष्य थे। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव किस भारतीय ने सबसे पहले लड़ा था? इसका सही आंसर है ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव डब्ल्यू सी बनर्जी ने सबसे पहले लड़े थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सशस्त्र बलों बल का अध्यक्ष कौन होता है? इसका सही आंसर है भारतीय सशस्त्र बल का अध्यक्ष भारत का राष्ट्रपति होता है। अगला क्वेश्चन है, मुगल शासक शाहजहां द्वारा बनाया गया भारत का सबसे बड़ा मस्जिद कौन सा है? इसका सही आंसर है मुगल शासक शाहजहां द्वारा बनाया गया भारत का सबसे बड़ा मस्जिद जामा मस्जिद है। अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन को मनाया जाता है? इसका सही आंसर है भारत में पंचायती राज दिवस प्रत्येक वर्ष 24 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच किस वर्ष कारगिल युद्ध हुआ था? इसका सही आंसर है भारत और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में कारगिल युद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन है, कारगिल विजय दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन को मनाया जाता है?
इसका सही आंसर है कारगिल विजय दिवस प्रत्येक वर्ष 26 जुलाई को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, आइस हॉकी खेल के एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसका सही आंसर है आइस हॉकी खेल के एक टीम में छः खिलाड़ी होते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक को गुरुत्वाकर्षण की खोज के लिए जाना जाता है? इसका सही आंसर है न्यूटन को गुरुत्वाकर्षण की खोज के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया? इसका सही आंसर है वर्ष 1911 में दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली से पूर्व कौन सा शहर भारत की राजधानी था? इसका सही आंसर है दिल्ली से पूर्व कोल, कोलकाता शहर भारत की राजधानी था। अगला क्वेश्चन है, गोपाल कृष्ण गोखले किस भारतीय महान क्रांतिकारी के राजनीतिक गुरु थे? इसका सही आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस प्रधानमंत्री ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था? इसका सही आंसर है लाल बहादुर शास्त्री ने जय जवान जय किसान का नारा दिए थे। अगला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में कौन सा विटामिन सबसे अधिक तीव्र गति से बनता है? इसका सही आंसर है हमारे शरीर में विटामिन डी सबसे अधिक तीव्र गति से बनता है। अगला क्वेश्चन है, वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते हैं क्या कहलाते हैं? इसका सही आंसर है वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते हैं वे क्रिप्टोगेमस कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव की खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां होती है? इसका सही आंसर है मानव की खोपड़ी में कुल 22 हड्डियां होती हैं। अगला क्वेश्चन है, किसे पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है? इसका सही आंसर है लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कितने वर्षों तक चला था तथा युद्ध कब से कब तक हुआ? इसका सही आंसर है प्रथम विश्व युद्ध चार वर्षों तक चला था तथा यह 1914 से 1918 ईस्वी के तक चला था। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध कितने वर्षों तक चला था?
इसका सही आंसर है द्वितीय विश्व युद्ध छह वर्षों तक चला था। अगला क्वेश्चन है, डीएनए के द्विकुंडलित मॉडल का पता किसने लगाया था? इसका सही आंसर है डीएनए के द्विकुंडलित मॉडल का पता वाटसन व क्रिक ने लगाए थे। अगला क्वेश्चन है, किस देश को क्रिकेट का जन्मदाता कहते हैं? इसका सही आंसर है इंग्लैंड को क्रिकेट का जन्मदाता कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, शतरंज के खेल में वर्गों की संख्या कितनी होती है? इसका सही आंसर है शतरंज के खेल में वर्गों की संख्या चौंसठ होती है। अगला क्वेश्चन है, हुट्टी सोने की खान किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर है हुट्टी सोने की खान कर्नाटक में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी सबसे बड़े कृषि योग्य क्षेत्र को लाभ पहुंचा पहुंचाती है? इसका सही आंसर है सरयू नदी सबसे बड़ी कृषि योग्य क्षेत्र को लाभ पहुंचाती है। अगला क्वेश्चन है, राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार 2013 में किसका चयन हुआ था? इसका सही आंसर है राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार 2013 में अमजद अली खान का चयन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, स्पिनिंग न्यूट्रॉन तारा किस नाम से जाना जाता है? इसका सही आंसर है स्पि, स्पिनिंग न्यूट्रॉन तारा पल्सर के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस कारण से मरुस्थल में वनस्पति की कमी होती है? इसका सही आंसर है वर्षा के अभाव के कारण मरुस्थल में वनस्पति की कमी होती है। अगला क्वेश्चन है, शेर शाह ने किस युद्ध में हुमायूं को पराजित किया था? इसका सही आंसर है शेर शाह ने चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित किया था और यह युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, न्यूक्लियर रिएक्टर में प्रयोग किया जाने वाला विमंदक क्या है? इसका सही आंसर है न्यूक्लियर रिएक्टर में प्रयोग किया जाने वाला विमंदक ग्रेफाइट है। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र शब्द किस भाषा से लिया गया है? इसका सही आंसर है अर्थशास्त्र शब्द यूनानी भाषा से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, शिव सागर राम गुलाल एयरपोर्ट किस देश में स्थित है?
इसका सही आंसर है शिव सागर राम गुलाल एयरपोर्ट मॉरिशस में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किस शास्त्रीय नृत्य का नाम सादिर अट्टम? इसका सही आंसर है भरतनाट्यम का नाम सादिर अट्टम है। अगला क्वेश्चन है, गाजर का रंग लाल किसकी मौजूदगी के कारण होता है? इसका सही आंसर है गाजर का लाल रंग कैरोटीन के मौजूदगी के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, लोहे का सबसे शुद्ध वाणिज्यिक रूप क्या है? इसका सही आंसर है लोहे का सबसे शुद्ध वाणिज्यिक रूप पिटवा लोहा है। अगला क्वेश्चन है, रडार सिस्टम में उपयोग की जाने वाली तरंगें किस प्रकार की तरंगों का उदाहरण है? इसका सही आंसर है रडार सिस्टम में उपयोग की जाने वाली तरंगें सूक्ष्म तरंगे की उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, कम तापमान को मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर है कम तापमान को मापने वाले यंत्र को क्रायोमीटर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में सुनने की क्षमता कितनी होती है? इसका सही आंसर है मनुष्य में सुनने की क्षमता 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज होती है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी करें।